हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के सेशन में और एक बार फिर मैं हाजिर हूं गाइस नए सेशन के साथ, क्योंकि आप सभी को पता है कि RPF SI और कांस्टेबल का जो एग्ज़ाम है गाइस बहुत ही जल्द लिया जाएगा और तैयारी आप लोग को बहुत अच्छी तरीके से करना है ताकि आप लोग बेहतर स्कोर करके अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकें। और उसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट रोल निभाने वाला है फ्रेंड्स आपका general awareness. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन फ्रेंड्स बिना देरी किए हुए। पहला सवाल है आप लोगों के बीच में, अचल संपत्ति किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है फ्रेंड्स? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number four is the correct answer हो जाएगा। द्वितीय एवं तृतीय दोनों श्रेणियां में आती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, द्वितीय और तृतीय दोनों श्रेणी में आती है। अगला है पीएमजीएसवाई का संक्षिप्त रूप आप लोग को बताना है, यानी कि इसका फुल फॉर्म बताना है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा friends, option number four is the correct answer होगा। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है पीएमजीएसवाई का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान करना है, एक तरफ संस्था या समूह है, एक तरफ मुख्यालय है फ्रेंड्स। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब होगा friends, option number four is the correct answer हो जाएगा, ठीक है, option number four is the correct answer हो जाएगा। आईएमएफ, आईएमएफ का मुख्यालय आप लोग जानते हैं वाशिंगटन डीसी है। डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ है फ्रेंड्स? तो आप लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर है जनेवा हो जाएगा। एडीबी का मुख्यालय काठमांडू पड़ता है। एडीबी का मुख्यालय सॉरी गाइज फिलीपींस पड़ता है और सार्क का मुख्यालय काठमांडू पड़ता है। तो ये सही आंसर था ऑप्शन नंबर फोर। अगला है, किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य तीव्र अधिक समावेशी तथा धारणीय विकास था? बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, बिल्कुल करेक्ट आंसर बारहवीं, बारहवीं पंचवर्षीय योजना यानी option number two is the correct answer का। जो हमारा लास्ट है, टोटल हमारे पास फाइव ईयर प्लान जो अब तक लागू हो चुके हैं फ्रेंड्स वो बारह है, ठीक है। बारह के बाद नीति आयोग आ गया और पंचवर्षीय योजना के जगह नीति आयोग ने उसका स्थान लिया। आप लोग को बताना है कि नीति आयोग का जो गठन हुआ था फ्रेंड्स, स्थापना हुआ था किस वर्ष और किस डेट को हुई थी, ये कमेंट बॉक्स में आप लोग कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने वाले प्रोग्राम को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट है ये, साइंस का सवाल, कंप्यूटर का सवाल है फ्रेंड्स। तो बताइए क्या होगा सही आंसर। ऑप्शन आप लोग को दिया गया है फ्रेंड्स, जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन एक इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। ध्यान रखिए ये क्वेश्चन हमेशा पूछता है, सोर्स कोड को ऑब्जेक्ट कोड में बदलने का जो श्रेय जाता है कंपाइलर को जाता है। अगला क्वेश्चन है, किस देश में फांसीवाद का राजनीतिक सिद्धांत शुरू हुआ? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हिस्ट्री का।
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, इसका बिल्कुल सही जवाब होगा option number three is the correct answer होगा रूस में। फांसीवाद रूस में स्टार्ट हुआ था। अगला है, निम्नलिखित में से कौन प्रथागत कानून का समर्थन करता है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number two is the correct answer होगा लोक। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा या से कथन सही है? तीन कथन आप लोग को दिया गया फ्रेंड्स, कथन मैं पढ़ देता आप लोग को, उसके अकॉर्डिंग आप लोग को आंसर भी देना है। पहला, संघीय सरकार में अधिक विधानमंडल, कार्यकारी तथा न्याय तंत्र में विपरीत होती है, वितरित होती है। दूसरा कथन बोलता है, राजनीतिक स्पर्धा के कारण लोकतंत्र में सामाजिक विभाजन राजनीतिक में प्रतिबिंबित होता है। तीसरा है, सांप्रदायिक राजनीतिक किसी एक धर्म को अन्यों से बेहतर मानने पर आधारित है। तो बताइए सही कथन कौन सा है? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा friends, option number two is the correct answer होगा। एक, दो तथा तीन, तीनों कथन सही है, है ना। अगला क्वेश्चन है आप लोग का, निम्नलिखित में से कौन भारत में वित्तीय आपातकाल घोषित करता है? इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number A is the correct answer होगा हमारे राष्ट्रपति जी। अब भारत के राष्ट्रपति कौन है? कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कर दीजिएगा, जानना जरूरी है फ्रेंड्स। निम्नलिखित में से किसे भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार भी कहा जाता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल सही जवाब होगा friends, option number three is the correct answer होगा भारत के न्यायवादी, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया। अगला है, मुख्य चुनाव आयुक्त का कार्यकाल कितने समय का होता है? इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। बिल्कुल सही जवाब होगा option number four is the correct answer होगा छह वर्ष या पैंसठ साल। जो पहले होता है वही उसका कार्यकाल होता है। पैंसठ साल अगर पूरा कर चुका है तो वो रिटायरमेंट ले लेगा, या छः वर्ष अगर पहले हो चुका है तो भी वो रिटायरमेंट हो जाएगा। अगला है, लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय भारत के किस राज्य में स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल सही जवाब होगा option number two is the correct answer होगा केरल में। ठीक है, अरब सागर में लक्षद्वीप पड़ता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से भारत में किसका संशोधन आपका विशेष बहुमत के द्वारा किया जा सकता है? तो ऑप्शन आप लोग को दिया गया है, देख लीजिएगा। ऑप्शन एक बोलता है नए राज्य का गठन, दूसरा है संसद के सदस्यों के वेतन तथा भत्ते, और तीसरा है राष्ट्रपति के भत्ते, और चौथा है अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के स-, के द्वारा संविधान का संशोधन। तो बताइए विशेष बहुमत के द्वारा किसका संशोधन किया जा सकता है?
बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number four is the correct answer होगा, अनुच्छेद 368 के द्वारा संविधान का संशोधन। अगला है, निम्नलिखित में से मराठी पाक्षिक समाचार पत्र बहिष्कृत भारत किसने शुरू किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number 1 is the correct answer होगा, हमारे संविधान निर्माणकर्ता डॉक्टर बी आर अंबेडकर। अगला है, निम्नलिखित में से किसने दिल्ली की सल्तनत पर राज नहीं किया था? ऑप्शन ए गुलाम वंश, ऑप्शन 2 सैयद वंश, ऑप्शन 3 खिलजी वंश, ऑप्शन 4 गोरी वंश। बिल्कुल सही जवाब है friends, option number 4 is the correct answer होगा, गोरी वंश। अगला है, निम्नलिखित में से भारतीय महाविद्यालय अधिनियम 1904 के पारित होने के दौरान भारत के वायसराय कौन थे? बिल्कुल सही जवाब होगा option number 4 is the correct answer होगा फ्रेंड्स, लॉर्ड कर्जन, जो उन्होंने बंगाल के विभाजन का भी श्रेय किया था, जो बंगाल विभाजन का जो श्रेय जाता है लॉर्ड कर्जन के ही शासनकाल में, याद रखिएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन जिंदा पीर के नाम से भी जाना जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, रेलवे का इंपॉर्टेंट फ्रेंड्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बिल्कुल सही जवाब होगा option number 4 is the correct answer हो जाएगा, option 4 is the correct answer होगा फ्रेंड्स आपका औरंगजेब को। अगला है, सत्यशोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? बिल्कुल सही जवाब होगा फ्रेंड्स, आप लोग बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 2 ज्योतिबा फुले। अगला है, निम्नलिखित का मिलान करना है, एक तरफ पर्वत श्रृंखला, एक तरफ महाद्वीप है, बताइए सही आंसर कौन सा होगा? बिल्कुल सही जवाब होगा फ्रेंड्स, इसका तो करेक्ट आंसर आप लोग ऐसा ही दे सकते हैं फ्रेंड जी, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा option number 2 is the correct answer होगा, ठीक है, option number 2 is the correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स, ऑप्शन नंबर 2, ठीक है। देखिए ऑप्शन नंबर 2 बोलता है क्या है, एक हिमालय जो है आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, एशिया में है, और आपका एंडीज जो पर्वत है वो आपका दक्षिण अमेरिका में पड़ता है, रॉकी पर्वत उत्तरी अमेरिका में पड़ता है। ये श्रृंखला आप लोग याद रखिएगा, हिमालय एशिया में ये सभी जानते हैं, एंडीज दक्षिण अमेरिका में, रॉकी उत्तरी अमेरिका में। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस तिथि पर दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म काल अन्नात को देखा जाता है? दक्षिणी गोलार्ध में, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बिल्कुल सही जवाब होगा 21 दिसंबर को, option number A is the correct answer होगा। अगला है, हिमोड जिसे मोरन भी कहा जाता है, एक प्रकार का मृदा अपरदन है जो निम्नलिखित में से किसके कारण होती है?
बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक इज द करेक्ट है। जैसा कि नाम से ही पता चलता है फ्रेंड्स, हिमोंड हिमनद के कारण। अगला है, सरदार सरोवर बांध निम्नलिखित में से किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गाइस। नदियाँ आप लोग देख लीजिएगा, रेलवे का अगर तैयारी कर रहे हैं तो नदियाँ जरूर देख लीजिएगा किस राज्य में पड़ता है। जी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आप लोग का three is the correct answer हो जाएगा, नर्मदा नदी। ठीक है, चलिए, भारत की किस नदी का अंतर्देशीय जल निकास है? बिल्कुल सही जवाब होगा लूनी नदी का, जो कि आपका राजस्थान में बहती है। अगला है, निम्नलिखित में से किस किसे जीव विज्ञान का जनक कहा जाता है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर टू अरस्तु को। ठीक है friends, option number two is the correct answer हो जाएगा, जीव विज्ञान का जनक अरस्तु को कहा जाता है। अगला, निम्नलिखित में से कौन मानव में रक्त का थक्का बनाने के लिए अनिवार्य है? बिल्कुल सही जवाब होगा option number two is the correct answer, vitamin K is the correct answer हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन बनाती है? बिल्कुल सही जवाब होगा friends, option number three is the correct answer होगा, अग्नाशय, जिसे पैंक्रियाज भी कहा जाता है इंग्लिश में। मनुष्यों में रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? बिल्कुल सही जवाब होगा option number B is the दो इज द करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, option two is the correct answer होगा फ्रेंड्स, एक सौ बीस बाई अस्सी। सामान्य मनुष्य का रक्तचाप एक सौ बीस बाई अस्सी होता है, सिस्टोलिक एक सौ बीस और डायस्टोलिक अस्सी। निम्नलिखित में से किसे अनुवांशिकी का जनक कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। बिल्कुल सही जवाब होगा option number two is the correct answer होगा, ग्रेगर जोहान मंडल को। अगला है, अगेती अगेती जुलसा निम्नलिखित में से किसका एक सामान्य रोग है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। जी बिल्कुल सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए आलू का। अगला है, जब किसी वस्तु को दो समानांतर समतल दर्पणों के बीच रखा जाता है तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होगी? बिल्कुल सही जवाब होगा option number four is the correct answer हो जाएगा, अनंत होगी। अगला है, घर्षण निम्नलिखित में से किससे कम किया जा सकता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप लोग का ऑप्शन दिया गया है ऑप्शन कूट में गाइस, सतहों को चमकाकर और बोलता है अस्निग्धकारियों के प्रयोग से, और तीसरा बोलता है स्पर्श के क्षेत्रफल को कम करके। तो बताइए इसमें से सही जवाब कौन सा होगा आप लोग का?
बिल्कुल सही जवाब होगा option number three is the correct answer होगा फ्रेंड्स, एक और दो दोनों, सतहों को चमकाकर और दूसरा स्निग्ध कार्यों के प्रयोग से। अगला है, किसी चलती हुई वस्तु, किसी चलती हुई वस्तु की गति को आधा करने पर उसकी खाली जगह, ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही आंसर करेक्ट आंसर कीजिए फ्रेंड्स। तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number one is the correct answer होगा। देखिए किसी वस्तु की जो आधी होगी, अगर किसी चलती हुई वस्तु की गति अगर आधी हो जाएगी तो गतिज ऊर्जा प्रारंभिक का वन बाई फोर्थ हो जाता है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पारा थर्मामीटर के कार्य करने का सिद्धांत आप लोग को बताना है, ऑप्शन आप लोग बीच है। बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number two is the correct answer होगा आपका, गर्म करने पर पदार्थ का विस्तार। अगला है, आमतौर पर उपयोग की जाने वाली फ्लॉपी डिस्क का संचयन क्षमता क्या होती है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number three is the correct answer हो जाएगा फ्रेंड्स, 1.44 MB। जो फ्लॉपी डिस्क आप लोग यूज करते हैं उनके संचयन क्षमता कितनी होती है? 1.44 MB। अगला है, निम्नलिखित में से कौन प्रचालन यंत्र का व्यवस्थित किए जाते हैं प्रचालन तंत्र द्वारा? इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number two is the correct answer होगा फ्रेंड्स, एक दो और तीन, ये तीनों मेमोरी, प्रोसेसर, इनपुट या आउटपुट, ये प्रचालन यंत्र के द्वारा व्यवस्थित किए जाते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग फलों को पकाने के लिए किया जाता है फ्रेंड्स? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बिल्कुल सही जवाब होगा option number two is the correct answer होगा फ्रेंड्स, एथिलीन का। अगला है, गोबर गैस का प्रमुख घटक क्या है? ये तो इजी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बिल्कुल सही जवाब होगा option number three is the correct answer होगा मीथेन। अगला है, सेंधा नमक में कौन सा खनिज होता है फ्रेंड्स? तो सेंधा नमक आप लोग सही जानते हैं, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टी, नमक का जहां बात होगा सोडियम जरूर आएगा, ठीक है, सोडियम आ जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा संक्रमण धातु नहीं है? बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा option number four is the correct answer होगा रेडियम। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा सही है? आप लोग का देखिए ऑप्शन दिया गया है फ्रेंड्स, बताइए सही जवाब क्या होगा? बिल्कुल सही जवाब होगा option number three is the correct answer होगा friends, option three is the correct answer हो जाएगा, ठीक है। सी पी एम का जो है full form suspended particulate matter तथा सी ओ डी का जो फुल फॉर्म होता है केमिकल ऑक्सीजन डिमांड, दोनों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष आरंभ किया गया था, यानी कि शुरुआत किया गया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अभी, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा 1973 में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन जैव निम्नीय यानी कि बायोडिग्रेडेबल नहीं है?
बिल्कुल सही जवाब होगा option number one is the correct answer friends, केवल एक शीशा। कांचीपुरम स्थित कैलाशनाथ मंदिर इस वंश के शासनकाल के दौरान बनाया गया था। किस वंश के शासनकाल में बनाया गया था फ्रेंड्स? बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number four is the correct answer होगा पल्लव वंश। अगला है, निम्नलिखित में से किसने इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किया था? तो बिल्कुल सही जवाब होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number three J J Thomson ने। अगला है, हिम गोल्ड कप किस खेल से संबंधित है? तो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा option number three is the correct answer होगा वॉलीबॉल से। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है फ्रेंड्स? जिसका बिल्कुल ही सही जवाब होगा option number two is the correct answer होगा फ्रेंड्स, शिव कुमार शर्मा बांसुरी से, ये सही युग्म नहीं है। बाद बाकी संयुक्त पा, पानीग्रही की बात करते हैं तो उड़ीसी नृत्य से संबंधित रखती है। राजा रवि वर्मा चित्रकार से, उस्ताद विलायत खां सितार वादक से। अगला है, डीजल रेल इंजन कारखाना कहाँ स्थित है? ये बार बार पूछा जाता है फ्रेंड्स, रेलवे का इंपॉर्टेंट सवाल है। चितरंजन, वाराणसी, सिकंदराबाद या इरुगुर? जिसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा friends option number two is the correct answer होगा वाराणसी। अगला सवाल है, खुल्लम खुल्ला किस प्रसिद्ध अभिनेता की आत्मकथा है? तो बिल्कुल सही जवाब है फ्रेंड्स आप लोग का, मैं एकदम option four is the correct answer होगा ऋषि कपूर का। अगला है, स्वतंत्र भारत में पहले आम चुनाव कब आयोजित किए गए थे? जी बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ इक्यावन बावन में। अगला जो हमारा आज का लास्ट सवाल है फ्रेंड्स, निम्न में से जल में किस प्रदूषक के कारण मिनी माता रोग होता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बिल्कुल सही जवाब हुआ option number two is the correct answer होगा। ठीक है, मिथाइल भकरी, मिथाइल भकरी होगा। ठीक है, मिथाइल भकरी के कारण मिनी माता रोग होता है और ध्यान रखिएगा ये मरकरी इसमें पाया जाता है फ्रेंड्स। ठीक है, तो ये आज का हमारा टॉप फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट हुआ गाइस, जो कि RPF SI और कांस्टेबल में बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभाएंगे। मैं पूरी हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ फ्रेंड्स, जो भी बच्चे हमारा सेशन शुरू से फॉलो कर रहे हैं उनको कहीं दिक्कत नहीं होगा। एग्जाम की तैयारी लगातार कीजिए, तैयारी जितनी अच्छी तरीके से होगी सफलता आप लोग को उतनी अच्छी मिलेगी फ्रेंड्स। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत फ्रेंड्स।